नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे प्रकृति की गोद में बसे Rajgir में बन रहे ZOO Safari के बारे में। Bihar समेत पूरे देश में Rajgir पर्यटन की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण स्थान है। Rajgir में देश और विदेश के सैलानी घूमने के लिए आते हैं। Nalanda और Bihar समेत पूर्वोत्तर भारत के लिए यह खुशखबरी है कि Rajgir में बनी Safari को Central Zoo Authority of India ने मान्यता दे दिया है। इसके साथ ही गोरखपुर स्थित शहीद अशफाक उल्ला खान जीव उद्यान को भी मान्यता मिल गई है। इसकी सूचना केंद्रीय मंत्री Prakash Javadekar ने ट्वीट कर दी है। Rajgir Safari के निदेशक ने बताया कि जुलाई में Central Zoo Authority of India की टीम ने Safari के लिए बनाई गई संरचना का जायजा लिया था। केंद्रीय टीम के द्वारा जायजा लेने के साथ ही Bihar सरकार के वन एवं पर्यावरण विभाग ने Central Zoo Authority of India से पशुओं की मांग से संबंधित पत्र सौंप दिया गया है। डीएफओ नेसामणि ने बताया कि Rajgir Safari में शेर के साथ ही बाघ, चीता, भालू और हर्बीवोर जानवर रखने की व्यवस्था की गई है। यह पूर्वोत्तर भारत की सबसे अत्याधुनिक Safari होगी। यहां आने वाले सैलानी बख्तरबंद गाड़ी में होंगे, जबकि पशु खुले में विचरण करते देखे जाएंगे। इसके पास में तितली घर का भी निर्माण कराया जा रहा है। एक सौ इक्यानवे हेक्टेयर में फैले Rajgir Safari के निर्माण के लिए एक सौ सतहत्तर करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं, जबकि तितली घर के निर्माण की लागत अलग है। इसी के पास Nature safari का भी निर्माण अंतिम चरण में है। अगले माह तक लोगों के लिए खोले जाने की पूरी संभावना है। Nature safari में पुरानी परंपरा के अनुसार नए तरीके से मिट्टी, बांस और लकड़ी का कॉटेज बनाया जा रहा है। यह बाहरी पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करने में पूरी तरह से सक्षम होगा। पहले यहाँ विभिन्न राज्यों से आने वाले पर्यटक, खासकर बंगाली पर्यटक, यहाँ एक दो दिन ही ठहर पाते थे, लेकिन अब ये Rajgir में लंबे समय तक ठहर सकते हैं। बुद्ध पथ पर बन रही Nature safari का काम बहुत ही तेजी से हो रहा है। भगवान बुद्ध इसी बुद्ध पथ से गया से Rajgir आए थे। Rajgir प्रकृति की छटाओं के बीच बसा है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की Rajgir को लेकर बनाई गई योजनाएं अब कारगर होती दिखाई दे रही है। नीतीश कुमार की इन्हीं योजनाओं में से एक ZOO Safari से आगे जंगल के बीच में बन रही Nature safari की सीमा का पुल बनाया जा रहा है, जिसका निर्माण अंतिम दौर में है। इस पर चढ़ने वालों को अपना दिल थाम कर जाना होगा। यह, यह suspension bridge चीन की तर्ज पर बनाया जा रहा है। यह स्काई बाग में होगा। इस पुल के नीचे गहरी खाई दिखाई देगी। इस पुल पर चढ़ने के बाद ऐसा लगेगा मानो उससे गिर गए, लेकिन गिरेंगे नहीं। जू अच्छे से बन जाने के बाद विदेशी पर्यटकों का भी Rajgir में ठहराव हो जाएगा। इससे Rajgir को पर्यटन में बढ़ावा मिलेगा। Rajgir में बन रहे दूसरे चिड़ियाघर के बारे में मीडिया को बताते हुए वन, पर्यावरण एवं जलवायु विभाग के प्रधान सचिव दीपक कुमार सिंह ने बताया कि Nalanda में बन रहे Bihar के दूसरे चिड़ियाघर को केंद्र से मंजूरी मिल गई है। केंद्रीय जू अथॉरिटी के मंजूरी संबंधी पत्र जारी कर दिया गया है। जानवर रखने की पूरी व्यवस्था की जा चुकी है। अब जानवर ले जाने की अनुमति ली जाएगी। कोशिश होगी कि 21 जनवरी तक इसे शुरू किया जा सके। Bihar से जुड़ी और भी ताज़ा तरीन वीडियो के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।